કાકા બાબા બધાને રામ રામ. હું આવી ગયો તમારી વિશ્વમાં મુકેશ પરમાર ખબર લઈને. જેવી રીતે વાત કરી કે એતરા સમય તમે બધું ભાળ્યો હે કે જગા જગા આ બધે ભાષણ થાતેલા તેના નેતાઓને બધી વાતો લઈને આવતેલો હું. તો આજ તમને બતાડી કે આ સહેલો દન છે ને આજ પાંચ વાગે બાદ ચુનાવ બંધ થઈ જવાનું છે. તો જગા જગા જે પત્રકાર સાહેબ કે આપણા અલગ અલગ ઇલાકાના જ્યાં ખબરો કરવા યા મુદ્દા હારું ગયા હોય તે કેવી રીતે બધી વાતો કર્યો હોય આજ તિહુન પૂછી હમારી હાથે ઝાબુઆમાં ભેગા થયા છે તિહુન પૂછી કે अलग अलग इलाका में घूमे हैं, किस तरह की बातचीत हुई है लोगों से, उन मुद्दों को लेकर हमारे पास सिद्धार्थ काकरिया है जो पेटलावद के इलाका थांदला के इलाका में रहते हैं, लगातार उधर के खबरें करते हैं हमारे साथ। इन किन मुद्दों को लेकर आप इस चुनाव को आपने बारीकी से हर चीज़ें देखी होगी जो ग्राउंड लेवल पे जाकर किस तरह के मुद्दे नज़र में आए आप?
देखिए अगर चुनाव की बात करें, स्पेशली ये जो चुनाव अभी जो के दौर में चल रहे हैं, इस चुनाव में कहीं मुद्दे गुम हो गए हैं। ऐसा लग रहा है कि कहीं मुद्दे हैं ही नहीं। जो चुनाव चल रहा है, दो व्यक्तियों के बीच में चुनाव चल रहा है इस बार, और मुद्दों की बात कोई कर नहीं रहा है। जहाँ तक बात है पलायन की है, रोज़गार की है और स्थानीय मुद्दे भी है, पानी की काफ़ी समस्याएँ दूरस्थ अंचलों में हमको देखने को मिलती, लगातार रिपोर्टिंग हम करते हैं। तो ऐसी स्थिति में मुद्दे कहीं गुम हो गए हैं और वास्तविक जो चीज़ लड़ाई जो है वो अब दो पक्षों के बीच में नज़र आ रही है स्पष्ट रूप से, ये ऐसा मेरा मानना है।
तो बड़ी पार्टियां हैं दोनों मैदान में है, इसके साथ में भारत आदिवासी पार्टी ने भी मैदान में नज़र आ रही है। क्या तीनों की कांटे की टक्कर में नज़र आ रहा है, क्या दोनों के मुद्दों में अलग नज़र आ रहा है?
भारत आदिवासी पार्टी की बात करें तो अभी लंबा संघर्ष करना पड़ेगा भारत आदिवासी पार्टी को। अभी ही अस्तित्व में आई हैं और पिछले विधानसभा चुनाव में भी अपने कैंडिडेट ज़रूर खड़े खड़े करे थे, पर जो परिणाम आने चाहिए थे उस तरीके के परिणाम कहीं हमें देखने को नहीं मिले हैं। तो निश्चित ही संगठन आदिवासियों के लिए काम कर रहा है, आदिवासियों के हित के लिए काम कर रहा है। देखने में भी आता है कई बार धरना प्रदर्शन सारी चीज़ें हमने देखी है, पर कई बार अब पार्टी को एक बड़े लेवल पर जाना है तो उसे अस्तित्व में आने के लिए अभी और भी प्रयास करने पड़ेंगे, संघर्ष करना पड़ेगा। मुख्य रूप से यहाँ का चुनाव है वह दो पार्टियों के बीच में स्पष्ट रूप से दिख रहा है, भाजपा और कांग्रेस के बीच में।
आपने देखा है कि थांदला और इसी इलाके की बात कर, पलवाड़ जो क्षेत्र है, इस इलाके में क्या भाजपा और कांग्रेस किन मुद्दों को लेकर मैदान में नजर आ रही है?
भाजपा और कांग्रेस पलवाड़ क्षेत्र में अगर बात करें तो एक पानी की समस्या है, सड़क की समस्या है, वहाँ पर पलायन पड़वा पलवाड़ क्षेत्र से लगातार होता है। काकनवानी जो है गुजरात के समीप की एक सीमावर्ती क्षेत्र है और वहाँ से भी कई बार पलायन हमें देखने को मिलता है। मुद्दे फिर मैं आपको बताना चाहूँगा कि कहीं ना कहीं मुद्दों पे, विकास पे कोई बात ऐसी लगातार होते हुए नहीं दिख रही है। सामान्य बातें जो पार्टी अपने भाषण के दौरान, पार्टी के पदाधिकारी अपने भाषण के दौरान विकास के मुद्दों की बात करते हैं, बाकी असलियत में उन मुद्दों को कहीं प्रामाणिकता से हमें देखने को नहीं मिला है कि किसी पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में इसका उल्लेख किया हो या घोषणा पत्र भी हमें तो कहीं पार्टियों का देखने नहीं मिला है।
तो ये सिद्धार्थ जी हमारे साथ, उमेश जी है, लगातार उन्होंने भी इस इलाके में झाबुआ में कवर करते थे। क्या लगता है कि यहाँ फ़िलहाल तीन उम्मीदवार मैदान में हैं, जो भारत आदिवासी पार्टी भी आई फ़िलहाल उन्होंने भी उम्मीदवार तय किया है, उसके साथ भाजपा एक बड़ा संगठन है, उन्होंने भी मैदान में उतारा है कि इस बार चेहरा नया चेंज किया है। कांग्रेस वही चेहरा को रिपीट लगातार आ, समय से कर रही है। तो ये कांग्रेस किन मुद्दों को लेकर लोगों के बीच में जा रहा है, इस चीज़ का आपने बारीकी से आकलन किया है?
बिल्कुल, कांग्रेस लगातार स्थानीय मुद्दे छोड़कर आरोप और प्रत्यारोप के दौर में उलझी हुई है। लगातार भाजपा प्रत्याशी नागर सिंह चौहान के पति पर आरोप लगा रहे हैं, बड़े बड़े आरोप लगाए हैं, गुंडागर्दी का आरोप लगा रहे हैं, हत्या का आरोप लगा रही हैं और कांग्रेस सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ही उलझी हुई नजर आ रही है।
भाजपा हर राम मंदिर को मुद्दा, क्या आपको दिख रहा है कि राम मंदिर का मुद्दा ग्रामीण इलाकों में उसका असर हो रहा है या उनकी गारंटियां, मोदी सरकार की जो गारंटी है वो आपको धरातल पर दिखता है, ऐसा कुछ नज़र आ रहा है इस लोकसभा?
बिल्कुल, आजकल पहले जो ज़माना था उसमें लोग इतना सोशल मीडिया का ज़माना नहीं था, इंटरनेट का ज़माना था, लोग समझते नहीं थे। आजकल हर आदिवासी को अनाज मिल रहा है, उनको योजनाओं का लाभ मिल रहा है, नरेंद्र मोदी योजना की गारंटी का लाभ उनको मिल रहा है। आप सोशल मीडिया पर कमेंट देख लो, कोई चीज़ भी देख लो, बात करेगा और वो उस मुद्दे का जवाब भी आदिवासी समाज का युवा देगा।
लेकिन ऐसा कुछ क्या है कि जो भाजपा और कांग्रेस और भारत आदिवासी बीच में ऐसा नए मुद्दे क्या हैं जो ज़्यादा सुर्खियों में आए हैं?
सीधी सी बात है, ये स्थानीय मुद्दों को छोड़कर ऊपरी मुद्दे बात कर रहे हैं और आदिवासी समाज का जो जयेश संगठन है या बाप पार्टी है, ये आदिवासी समाज की बात कर रहा है, परंतु जयेश और बाप पार्टी का संगठन आपसी में इतना उलझा और इतने बंटवारे इनके हो चुके हैं तो एकता कहीं भी इनकी नज़र नहीं आती है दूर दूर तक।
यानी कि इस इस इलाके की एसटी सीट है जो आदिवासी बहुल इलाका है, तो कहीं न कहीं उन मुद्दों को लेकर भाजपा और कांग्रेस नहीं कर पा रही है, ऐसा लग रहा है।
जी बिल्कुल, लगातार जो स्थानीय मुद्दे हैं, पलायन है, बेरोजगारी है, शिक्षा है, इन पर कोई बात करने को तैयार नहीं। सीधा साधा मामला है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर बात करते हैं और यही मुद्दा ज़मीन पर आने के, और ये जितनी बात कर रहे हैं ज़मीन पर वास्तव में इनकी योजना है। और जैसे जैसे स्कूलों में मास्टर नहीं है, ज़िले में रोजगार है नहीं, लोग पलायन जा रहे हैं। कल परसों चुनाव है और आज भी लोग पलायन पे, आप बसों पे अड्डे पे जाओ, लोग पलायन करते हुए दिखेंगे आपको।
लेकिन एक तरफ तो जिला प्रशासन कह रहा है कि हम गुजरात में अन्य गए हैं, उन्हें कॉल सेंटर कर रहे हैं, उनको याद किया जा रहा है कि वो तेरह तारीख को आए, वो वोट करें।
जी, प्रशासन लगातार दावे कर रहा है। प्रशासन तो कहता है कि गांव में रोजगार है, मनरेगा चल रहा है, पर आप जाके हकीकत देखिए, मनरेगा जेसीबी से काम चल रहा है, लोग पूरे पलायन पर पड़े हैं। और यही कॉल सेंटर लोगों की सुविधा के लिए, जब गुजरात में लोगों की मृत्यु हो जाती है, कोई हादसा हो जाता है, जब ये कॉल सेंटर की योजना कहाँ जाती है?
दूसरा एक अंतिम सवाल है आपसे ये है कि उमेश जी, भाजपा ने मुख्यमंत्री लाई, यहाँ सभा हुआ झाबुआ में, उन्होंने कहा है कि एक बयान वायरल हुआ। कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस के कांतिलाल भूरिया का एक बयान वायरल हुआ, तो इन वायरल बयानों से कितना असर होगा ग्रामीण?
इन बयानों से ना बीजेपी, इन बयानों से आदिवासी अंचल को कोई लेना देना नहीं है। ये सिर्फ शहरी मुद्दे हैं, ग्रामीण अंचल से इसका कोई लेना देना नहीं है।
तो ये हमारे साथ मनीष जी गिरधानी अलीराजपुर और झाबुआ के इन इलाकों में घूमते हैं लगातार, आपने बारीकी से उस क्षेत्रों को भी देखा अलीराजपुर के, क्योंकि आप अलीराजपुर के क्षेत्रों को बारीकी से समझे होंगे। वहाँ के इलाके में उन लोगों के मुद्दे क्या रहे हैं कि इस चुनाव में ऐसे कौन से मुद्दे जो भाजपा और कांग्रेस को प्रभावित कर सकते हैं?
देखिए, हम जब बात मुद्दों की करते हैं तो खास करके इस आदिवासी अंचल की करते हैं, जहाँ पे हम लोग चाहे झाबुआ की बात करें, अलीराजपुर की बात करें, तो बहुत मूलभूत सुविधाओं की जो परिदृश्य दिमाग में आता है वो आता है कि लोग पलायन कर रहे हैं। स्कूलों में हम बात करें, स्कूल चलो अभियान की बात करें, बच्चे स्कूलों में कम हैं, बच्चे अपने माता पिता के साथ मजदूरी पे जा रहे हैं, शिक्षकों की कमी भी कहीं ना कहीं दिखाई देती है। लेकिन इस सबके बीच जो सबसे बड़ा सवाल दोनों जिलों की हम बात करें दिखता है, वो ये दिखता है कि उदासीनता है दोनों ही दलों के नेताओं की। हम अगर रेलवे सुविधा की बात करें, ट्रेनें बंद हो गई, कुछ बड़ी ट्रेनें जो लगातार ट्रेनें बड़ी चल रही उनमें डब्बे कम कर दिए गए। कुछ मुद्दे ऐसे हैं, पेय नल जल परियोजना की अगर हम बात करें, लाखों करोड़ों रुपए उस पर खर्च हुआ, उस पर कोई ध्यान देने वाला नहीं है। शिक्षा स्तर की बात करें तो लगातार शिक्षा में हमने पिछले कई समय में देखे, स्कूल ड्रेस का घोटाला हमने देखा, हमने खेल सामग्री के घोटालों पे लगातार हमने खबरें की। तो कहीं ना कहीं मैं ये मानता हूँ कि जब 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 चुनाव आते हैं तब तब वो आदिवासी समुदाय या आदिवासी का वो युवा या आदिवासी का वो किसान जो अपना पसीना टपकाता है इस भूमि पे, जिसने झाबुआ को पहचान दी है, जिसने अलीराजपुर में एक एक डंका बजाया बाहर जाके, आज भी लोग कहते हैं कि बहुत मेहनत कश लोग हैं यहाँ के, तो उन मेहनत कश लोगों के पसीने की कीमत सिर्फ इतनी है इस ज़िले में कि इनको सिर्फ वोट माना जाता है। ये बहुत दुखद है देखना मुकेश।
आपने इस इलाके को भी देखा बारीकी से कि हमें अभी इस आरोप प्रत्यारोप के मुद्दे नजर आ रहे हैं। भाषणों के तौर पे आप कांतिलाल भूरिया की कल एक परसों वीडियो वायरल हुआ, जो हमारी सरकार बनेगी तो जिसकी दो दो पत्नियां हैं उन्हें दो दो लाख रुपए मिलेंगे, और यहाँ सीएम का एक बयान जारी हुआ है कि आदिवासियों को हम फोकट का आना चाहिए। इन बयानों से आपको क्या लग रहा है कि कौन?
देखिए, मूल रूप से ये देखा जाता है चुनाव में कि भाजपा और कांग्रेस का जो वोट बैंक है, हम शहरी क्षेत्र की बात करें तो 80 प्रतिशत से वो अधिक वोट बैंक ऐसा ऐसा होता है जो तय होता है कि ये भाजपा को देंगे, ये कांग्रेस को देंगे। लेकिन एक वोट बैंक ऐसा होता है खासकर ग्रामीण अंचलों का या जो मुख्य धारा में नहीं जिसको गिनती है सरकार, सिर्फ चुनाव के समय याद करती है, वो जो हिस्सा है, वो जो मतदाता हैं, उन मतदाताओं को इस तरह के बयानों से मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा सरोकार है, क्योंकि उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण है अपनी रोजी रोटी कमाना। वो अपनी दिन भर रोजी रोटी कमाते हैं, उनके पास इस बात का समय नहीं होता कि वो मोबाइल में इस बयान को देखें, इस पर चर्चा करें, क्योंकि उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है कि वो आज शाम उनका चूल्हा जलेगा, उनको रोटी मिलेगी, वो आज रोटी खाएंगे, सो जाएंगे, अगले दिन फिर वो अपना काम करेंगे, एक हफ्ते में एक बार अपना पैसा गिनेंगे, घर का सामान लाएंगे। तो ये जो चिंता है, ये चिंता बहुत हावी है मुकेश इन मुद्दों पे। और जहाँ तक आप इन वायरल बयानों की बात करें, चाहे कांतिलाल भूरिया ने बयान दिया हो दो पत्नियों वाला, या मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की बात करें, जिन्होंने बयान दिया हो फोकट के अनाज का, तो इन इस तरह के बयानों को जिस तरह से हम किसी पानी में जब सर्फ डाल सर्फ डालते हैं तो जो झाग दिखता है उस पानी के ऊपर, बस इतना ही महत्व है इन बयानों का। लेकिन अंदर जो पानी है उस उस बर्तन के तल में, उसमें क्या है इस समय, या वो पानी किस दिशा में जाएगा। इस बार आ, इतने लोकसभा चुनाव हमने देखे हैं पत्रकारिता के दौर में, पत्रकारिता का हमारा हमारी जो उम्र है पत्रकारिता करते करते हुई है, उसमें दो पांच चुनाव हमने देखे। पहला चुनाव ऐसा देख रहे हैं इसमें बहुत कठिन है ये बोल पाना कि किस दिशा में पानी जाएगा और किस दिशा में इस समय पानी का बहाव तेज है, क्योंकि बहुत सारे समीकरण देखने को मिल रहे हैं। पलायन मुद्दा है, सब कुछ मुद्दा है, लेकिन जो हमारे पत्रकार साथियों ने बताया, सिद्धार्थ और उमेश चौहान ने जो मुद्दे बताए कि जनता के मुद्दे गायब हैं पूरी तरह से, और मुझे लगता है कि वास्तविक जो चुनाव होता है वो जनता के मुद्दों पे होना चाहिए, जनता की समस्याओं पे होना चाहिए। वो बहुत ज़्यादा आखिरी समय में तो और ये मुद्दे लगातार व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप पे आ गए हैं और शायद इसीलिए जनता चुप है। और जनता जब वोट डालेगी, जनता जब बटन दबाएगी, उसके बाद ये कहा जाएगा कि इन वायरल बयानों का क्या असर, कितना असर हुआ इस क्षेत्र में।
दूसरा मैंने ये ये भी देखा है, मैंने जैसे इस इलाके की बात करूँ तो मतदाता ऐसा उत्साहित नज़र नहीं आ रहा है, साइलेंट नज़र में आ रहा है। क्या आपने भी इस चीज़ों को देखा?
देखिए, क्या होता है कि हम अगर देखें चुनाव को, बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने मुकेश ये किया है कि हम अगर देखें कि इसको थोड़ा सा और पीछे में ले आना चाहूँगा आप एसएमएस के दर्शकों को, कि हम अगर देखें कि विधानसभा और लोकसभा ये दो चुनाव होते हैं, तो विधानसभा में क्षेत्र सीमित होता है। विधानसभा में प्रतिदिन देखते हैं कि हमारी गली में प्रचार हो रहा है, हमारे सामने से कई बार प्रचार के वाहन निकलते हैं। लोकसभा का क्षेत्र बड़ा विस्तृत और बहुत बड़ा होता है और रतलाम लोकसभा में तीन जिले हैं। आ, लेकिन ये बात जरूर मैं कहूँगा कि इसमें प्रचार कम दिखता है, शायद इसीलिए हमको कई बार लगता है कि चुनाव ठंडा है। पर एक बात जो इस पूरे चुनाव में देखने को मिल रही है, भारत के कई हिस्सों में चुनाव हो चुके हैं, मतदान का प्रतिशत बड़ा कम है, तो वो चिंताजनक है, प्रशासन के लिए भी चिंताजनक है, दोनों ही दलों के लिए भी चिंताजनक है। और ये बात वाकई में सही है कि इस चुनाव को लेके बात वही निकल के आती है कि जब आम व्यक्ति से जुड़े मुद्दों पे अगर बात नहीं होगी तो आम मतदाता मतदाता में रुचि, मुझे लगता है कि उसकी रुचि कम इसलिए होगी कि उसके लिए महत्वपूर्ण है कि उसकी रुचि के विषय पे कौन बात कर रहा है। तो ये कम देखने को मिला, शायद इसीलिए रुचि मुझे लगता है कम दिखाई दे रही है लोगों की।
आज मतदान, आज चुनाव प्रचार और नेताओं की रैलियां हैं वो आज समाप्त, मतलब बंद हो जाएगी पाँच बजे के बाद चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा और इलेक्शन कमीशन की ओर से जारी हो जाएगा कि अब चुनाव नहीं है, अब वन टू वन कैंपेनिंग कर सकते हैं जिसे लोगों से वोट मांगने की। लेकिन मुझे लगा है कि इस इलाके की बात करें, रतलाम शहर की बात करें तो हमेशा भाजपा वहाँ से एक बड़ा ज़्यादा गढ़ माना जाता है भाजपा का, और इस झाबुआ को कांग्रेस का गढ़ माना जाता है और अलीराजपुर फिफ्टी फिफ्टी माना जाता है। इस बार क्या अनुमान लग रहा है कि वही पुराना वापस दोहराएंगे कि जब पिछले लोकसभा की बात करें तो एक तरफा कांग्रेस ने यहाँ से बढ़त बनाई और रतलाम में एक तरफा बढ़त बनी थी?
देखिए, मुकेश के इस सवाल का मैं जवाब दूं उसके पहले मैं एसएमएस के दर्शकों से ये अपील जरूर करना चाहूँगा कि जो मतदाता हैं वो चाहे कहीं भी रहें, देश के किसी भी हिस्से में, झाबुआ, रतलाम, लोकसभा, अलीराजपुर के हैं, तो आप वोट डालने के लिए ज़रूर पहुँचें और अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करें। खासकर जो पहली बार जो युवा अपना वोट डाल रहे हैं वो भी मतदान के लिए ज़रूर पहुँचें, क्योंकि मतदान बहुत महत्वपूर्ण काम है। आपने जो सवाल किया मुकेश की किस किस तरह की चीज़ें देख रहे हैं, विधानसभाओं की हम बात करें, अक्सर ये देखा है कि जो चुनाव परिणाम होते हैं लोकसभा और विधानसभा के दोनों अलग अलग दिशाओं में जाते हैं। हम देखते हैं कि कहीं पे सीट अधिकतर कांग्रेस की है लेकिन लोकसभा में भाजपा जीतती है, कहीं अगर सीट भाजपा की विधानसभा में है तो लोकसभा में कांग्रेस जीत जाती है। तो इस तरह के मुद्दों को फिलहाल चुनाव की दिशा में जाएगा, किस तरह का माहौल है कहना मुश्किल होगा। लेकिन हाँ, बात अगर हम अलीराजपुर की करें या जोबट की करें या थांदला, झाबुआ, पेटलावद की करें, तो इस समय सभी विधानसभाओं में जो परिस्थितियां हैं दोनों ही दलों की, मतलब कहीं से अगर कोई दल लीड ले रहा है तो उसके पास की विधानसभा से दूसरा दल लीड लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मुझे लगता है कि बहुत क्लोज ये इस चुनाव को मैं देखूंगा एक नज़रिए से, जो मेरा अनुभव है कि जो भी परिणाम या जो भी हार जीत होगी वो 45 से 50 55 हज़ार के आसपास में हार जीत का आंकड़ा आएगा। और ये चुनाव की मतगणना भी जो होगी वो मतगणना भी मुझे लगता है बहुत रोमांचक होगी। हर राउंड में अलग अलग दलों को हम आगे जाता हुआ देखेंगे, लेकिन कौन जीतेगा इसको कहना फिलहाल बहुत मुश्किल नजर आ रहा है।
तो ये है वरिष्ठ पत्रकार है जो मनीष जी गिरधानी, उन्होंने इलाकों में भ्रमण किया और उन्होंने बारीकी से समझा मतदाताओं को टटाल लेंगे, लेकिन इस बार जो मतदाता है वो साइलेंट में नजर आ रहे हैं। तो हेवी રીતે તમને બતાડી કે કેવી રીતે આ જે જિલ્લાના ચાર પાંચ જે પत्रકાર છે તે હું તમને વાત બતાડી અને આવાવાળી અને કે આજથી ચુનાવ પ્રચાર બંધ થઈ જાય, પાંચ વાગે બાદ નેતા તમારે ઘેર નહીં આવે. હા, ક્યોં ક્યોંકि તિહુન હાવ સિઝન પૂરી થઈ ગઈ. તેની હાર તમને હું બતાડી રહ્યો અને કે કાલ આને કે પરસું આવાવાળી તેરા તારીખને ભૂલજો મતી, સુખજો મતી, આવાવાળી તેરા તારીખને દન ઘેરથી નીકળે તમારી મેરે મતદાન કેન્દ્ર યા ભૂત क्रमांक હોય ત્યાં જાય અને વોટ નાખવાનું, ફેર બધું બધું કામ છોડીને પહેલું ત્યું કામ કરો, ફેર વોટ નાખો. એ અમારી અપીલ બી છે કે કંઈથા બી હોય તમે બધું કામકાજ છોડી અને દન ઉગે તેને પહેલાં વોટ નાખવા નાહી જાજો અને વોટ નાખી ફેર બધું કામ કરજો. હું તમારી વસમાં ફેર એવી રીતની ખબર અને જાણકારી લઈને આપતા રહું. કાકા બાબા બધાને રામ રામ.